हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel New Heaven Classes पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Syntax टॉपिक पर। दोस्तों, एक महत्वपूर्ण टॉपिक है यूपी बोर्ड का। आप सभी की जो परीक्षाएं हैं उनकी डेट अनाउंस हो चुकी हैं, तो आज से हम मिलेंगे आपको अपने यूट्यूब चैनल पर English Grammar की वीडियोस के साथ। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। दोस्तों, एक महत्वपूर्ण टॉपिक होता है Syntax. सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक होता है अगर class 12 की बात करी जाए English Grammar की। क्यों महत्वपूर्ण होता है? क्योंकि जब आप इंटर बाद भी किसी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करने जाओगे तो वहाँ पर आपको Syntax टॉपिक मिलेगा। वैसे तो अगर ग्रामर की बात करी जाए तो Syntax, नरेशन, ट्रांसफॉर्मेशन और सिंथेटिक्स, ये चार महत्वपूर्ण टॉपिक आपके होते हैं। लेकिन अगर उनमें से ऐसे टॉपिक की बात करी जाए जो आगे चल के भी आपके लिए महत्वपूर्ण है तो वो Syntax होता है। तो Syntax पढ़ने से पहले आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे, हम परिचय सीखेंगे कि Syntax होता क्या है, Syntax का परिचय क्या होता है। तो सबसे पहले किसी चीज़ को पढ़ने से पहले उसके बारे में जानना बहुत जरूरी है। दोस्तों, Syntax क्या होता है? Syntax देखा जाए तो the correct arrangement of word is called sentence. यानी कि Syntax में होगा क्या, Syntax में क्या होगा कि the correct arrangement. आप लोग हिंदी पढ़ते हो ना, हिंदी में जब ग्रामर पढ़ते हो तो शुद्ध और अशुद्ध वाक्य आप जरूर पढ़ते होंगे, शुद्ध और अशुद्ध वाक्य। जैसे कि आप लोग शुद्ध और अशुद्ध वाक्य पढ़ते हो, वैसे ही English में करेक्ट और इनकरेक्ट सेंटेंसेस होते हैं। इसमें क्या है कि जो शब्दों का सही चयन है, शब्दों का सही प्रयोग करना ही Syntax कहलाता है। इसमें होगा क्या, इसमें आपको सेंटेंस दिया होगा, ठीक, कोई सेंटेंस आपको दिया होगा, जैसे मैं आपको दे रहा हूं कि you am going to school, आपको सेंटेंसेस मिलेंगे Syntax के अंतर्गत, ठीक। अब इसमें आपको देखना ये होगा कि जो आपका ये सेंटेंस दिया गया है, जो आपका वाक्य दिया गया है, इसमें मिस्टेक क्या है, इसमें कोई ना कोई गलती होगी, आपको उसी गलती को फाइंड आउट करके सही करके लिखना है। तो यहाँ पर जैसे कि एम है तो भाई यू के साथ एम का प्रयोग तो करते नहीं है, आई के साथ एम का प्रयोग करते हैं, तो यू के साथ हम लोग किसका प्रयोग करते हैं, आर का। तो ये आपका हो गया सही। तो शुद्ध और अशुद्ध वाक्य जैसे हिंदी में पढ़ते हैं वैसे ही English में होता है Syntax. अब बात करते हैं कि Syntax के अंतर्गत आती क्या चीज़ें हैं। तो आपसे बार-बार कहना चाहूँगा कि अगर आप स्टूडेंट हैं और अच्छे से पढ़ाई करना चाहते हैं आगे चल के, तो आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक है Syntax, क्योंकि जब आप किसी कंपटीशन की तैयारी करने जाओगे तो वहाँ पर भी आपको मिलेगा। अच्छा, अंतर क्या होता है दोनों में? यहाँ तो आपको एक सेंटेंस होगा, बीच में कोई मिस्टेक होगी, आपको उसको सुधारना होगा। इसके बाद जब आप आगे की पढ़ाई करेंगे तो यहाँ पर ऐसे आपको मिलेगा ए बी सी डी करके, ठीक है, ए बी सी डी करके। तो यहाँ पर जिस सेगमेंट में गलती होगी आपको उसको ऑप्शन में टिक करना होगा। जैसे कि यहाँ पर बी सेगमेंट में गलती है तो आपको बिग टिक करना पड़ेगा, ठीक। तो ये हो गया। लेकिन इंटरमीडिएट में क्या होता है, आपको एक लाइन का सेंटेंस दिया होगा, उसमें कुछ गलतियां होंगी, उसको आपको सुधार करके लिखना होगा। अब Syntax के अंतर्गत होता क्या है, देखिए दोस्तों, Syntax के अंतर्गत जितनी आपकी पार्ट्स ऑफ स्पीच होती है, ठीक, जितनी भी आज तक आपने पार्ट ऑफ स्पीच पढ़ा होगा और ज़रूर आपने स्टार्टिंग से कक्षा छः से ही पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ना स्टार्ट कर देते होंगे। तो यानी कि पार्ट्स ऑफ स्पीच में जो चीज़ें आप पढ़ी हैं उसी का एक बड़ा रूप कह लीजिए Syntax होता है। कहने का मतलब ये है कि जैसे कि आप नाउन पढ़े होंगे, प्रोनाउन पढ़े होंगे, ठीक, वर्ब पढ़े होंगे, एडजेक्टिव पढ़े होंगे, कंजक्शन पढ़े होंगे, तो जितने भी आपकी पार्ट्स ऑफ स्पीच होती हैं, बट आपको ध्यान क्या रखना है कि जो आपका Syntax होता है इसमें एक पार्ट्स ऑफ स्पीच नहीं पूछी जाती है और वो होती है इंटरजेक्शन। यानी कि इंटरजेक्शन को छोड़ के जितने भी आपके पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं उन सभी का रूल यहाँ पर एग्जाम में पूछा जाता है। तो सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, इसमें आपको आर्टिकल को भी शामिल कर लिया गया है, ठीक है। तो याद रखें पार्ट्स ऑफ स्पीच कहीं कहीं आपको मिलेगा कि आर्टिकल को भी पार्ट ऑफ स्पीच का पार्ट मानते हैं, कहीं कहीं नहीं मानते हैं। तो आपको आर्टिकल पढ़ना है, ठीक, आपको नाउन पढ़ना है, आपको प्रोनाउन पढ़ना है, आपको वर्ब पढ़नी है, आपको एडजेक्टिव पढ़ना है, आपको एडवर्ब पढ़ना है, आपको प्रीपोजिशन पढ़ना है, कंजक्शन पढ़ना है। तो जितने आपके सारे सेगमेंट होते हैं इन सभी को आपको पढ़ना है। अच्छा, होता क्या है, जैसे आप आर्टिकल पढ़ना शुरू किए तो आर्टिकल के बारे में पूरा डिटेल आपको पढ़ना होगा और क्या होगा उसके रूल्स पढ़ने होंगे, फिर आपको एग्जाम्पल्स, यानी कि उस रूल के अनुसार आपको एग्जाम्पल, आपको पहले नियम बताया जाएगा कि इसका ये नियम होता है, इसका ये रूल होता है, फिर आपको सेंटेंस दिए जाएंगे, उसके अनुसार आपको उसमें से गलतियां निकाल करके आपको सही करना है। एक छोटा सा उदाहरण दूंगा, उसके बाद वीडियो को समाप्त करूंगा, क्योंकि आपको अलग अलग सेगमेंट में वीडियो इस चैनल पे मिलेंगे। उदाहरण के लिए मैंने आपको पहले से भी बताया, जैसे कोई सेंटेंस आपसे पूछ लिया गया कि I is I is a good boy. अब बताओ इसमें गलती कहाँ है, Syntax यही आपको सिखाता है कि इसमें मिस्टेक कहाँ है। तो देखिए यहाँ पर इज लिखा हुआ है, तो आई के साथ इज का प्रयोग तो करते नहीं, यही ये तो मिस्टेक है, तो आई के साथ किसका प्रयोग करेंगे, I am का प्रयोग करेंगे, I am a good boy. तो Syntax का सीधा सीधा इतना मतलब होता है कि गलत यानी कि अशुद्ध वाक्यों को शुद्ध करना ही Syntax कहलाता है। यानी कि गलत सेंटेंस होगा, आपको क्या करना होगा, उस गलत सेंटेंस को, उसमें से जो व्याकरण त्रुटियां होंगी उनको आपको ध्यान देना है, उनको आपको सीखना है और उसके बाद आपको उसको करेक्ट करके लिख देना है। तो इतना सी जानकारी Syntax के बारे में है और धीरे-धीरे जब आप सब रूल पढ़ेंगे तो आपको चीज़ें और भी क्लियर होती जाएंगी। दोस्तों हमारा मिशन है कि आपको यूपी बोर्ड में अच्छी क्लासेस प्रोवाइड कराई जाएं, आपको मैथमेटिक्स भी क्लास मिलेगी, आपको बायोलॉजी की भी मिलेगी। तो अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो चैनल को और भी दोस्तों तक शेयर कर दीजिए। फिर मिलेंगे दोस्तों किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक नमस्कार।